दोस्तों, न्यूजीलैंड और बांग्लादेश के बीच में वर्ल्ड कप का ग्यारहवां मैच होने वाला है, जो कि 13 अक्टूबर को दोपहर में दो बजे से MA Chidambaram stadium Chennai में ये मैच खेला जाएगा। सबसे पहले चेन्नई के मौसम की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर मौसम लगभग साफ रहने वाला है, बारिश होने के लगभग कोई चांस आपको नजर नहीं आएंगे, लेकिन हाँ क्लाउडी मौसम रहेगा और यहाँ पर धूप भी रहेगी, साथ ही साथ बादल भी रहेंगे, तो नम मौसम रहेगा। उसके अलावा बात करेंगे इस ग्राउंड पर जो टोटल सत्रह इंटरनेशनल वनडे मैच खेले गए उनमें सैंतालीस परसेंट टीमों ने पहले बल्लेबाजी करके जीत हासिल करी है और बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम को इकतालीस परसेंट जीत हासिल मिली है। उसके अलावा कुछ विदर्भ ट्रॉफी के भी यहाँ पर मैच खेले गए, उसमें भी लगभग साठ परसेंट टीमों को पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम को यहाँ पर जीत मिली थी। आईपीएल में भी लगभग यही देखा गया कि लगभग टीमों को यहाँ पर पहले बल्लेबाजी करके जीत हासिल हुई है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो यहाँ जो टीम टॉस जीतेगी वो पहले बल्लेबाजी के लिए ही जाएगी। स्पिनर्स को इस पिच पर पिछले जो दस पचास ओवर के मैच खेले गए उसमें तिरपन विकेट मिला है, जबकि अट्ठासी विकेट फास्ट बॉलर को मिला है। भले ही पिच कितनी भी स्लो हो, सारी चीज़ें रहती है, स्पिन ट्रैक होता है, टर्निंग ट्रैक रहता है, लेकिन फिर भी फास्ट बॉलर यहाँ पर थोड़े से ज़्यादा विकेट निकाल के ले जाते हैं। स्पिनर्स की अगर परसेंटेज देखो तो अड़तीस परसेंट, जबकि फास्ट बॉलर को आपको बासठ परसेंट यहाँ पर विकेट मिलता हुआ नजर आता है। वैसे ऑस्ट्रेलिया और इंडिया वाले मैच का भी आप स्कोर कार्ड अच्छे तरीके से देख सकते हैं, उस वहाँ भी आपको सारी चीज़ें पता चल। बात करेंगे इस ग्राउंड पर जो फिलहाल के लिए एवरेज स्कोर रहा तो दो सौ इक्कीस का पहली इनिंग का एवरेज स्कोर यहाँ पर रहा है, जबकि एक सौ अट्ठानवे का सेकेंड इनिंग का एवरेज स्कोर इस ग्राउंड पर नजर आता है। दो सौ निन्यानवे इस ग्राउंड का हाईएस्ट स्कोर है, जो कि इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच में बना था, जबकि 69 रन इस ग्राउंड का लोएस्ट स्कोर और दो सौ इक्यानवे रनों को यहाँ पर चेस भी किया गया है। उसके अलावा एक सौ इकहत्तर रन को यहाँ पर डिफेंड भी किया गया। आप सबको पता है इंडिया ने चेस किया था ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वर्ल्ड कप का, जो इंडिया का और ऑस्ट्रेलिया का पहला मैच था। उसके अलावा रिसेंटली मैचों की बात करेंगे तो जो आठ अक्टूबर को मैच खेला गया और ऑस्ट्रेलिया ने एक सौ निन्यानवे रन बनाए, भारत ने इसको इकतालीस दशमलव दो ओवर में चेस किया था। उसके अलावा एक और मैच यहाँ पर इंडिया ऑस्ट्रेलिया का खेला गया था, जो कि खेला गया था दो हज़ार तेईस में ही मार्च महीने में, और वो ऑस्ट्रेलिया ने इक्कीस रन से यहाँ पर मैच जीता था, दो सौ उनहत्तर रन को डिफेंड किया था। उसके अलावा इंडिया न्यूजीलैंड ए के बीच में जो मैच हुआ वो दो सौ चौरासी रन को इंडिया ए ने यहाँ पर डिफेंड कर लिया था। मतलब पहले ही बल्लेबाजी करना इस पिच पर ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस होगा। अब बात करेंगे पिछले पांच मैचों में न्यूजीलैंड टीम का कैसा परफॉर्मेंस रहा। सारे के सारे मैच, ये पिछले पांच मैच वो वार्म अप मैच रहा हो या वो और भी जो बैलेटरल सीरीज का मैच रहा हो, सारे के सारे मैच जीत लिए। उसके अलावा बांग्लादेश की टीम ने पिछले जो पांच मैच खेले उसमें से वार्म अप मैच जीता था। उसके अलावा इसने पहला वार्म अप मैच भी जीता था जो खेला गया था। बाकी के सातवें मैच में, छठे मैच में इसको हार भी मिली है। अब आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं दोनों टीम के बीच में जो अब तक के पिछला दस हेड टू हेड का वनडे मैच हुआ है उसमें दोनों टीम ने कैसे परफॉर्मेंस किए हैं। तो न्यूजीलैंड ने टोटल नौ मैच जीते, बांग्लादेश को सिर्फ एक मैच में जीत मिली है। अगर पिछले तीन मैचों की बात करें तो सारे के सारे मैच डिफेंड करके हो या फिर चेस करके हो, न्यूजीलैंड की टीम लगातार मैच जीत रही है। दोनों टीम के बीच में जो ये सारे मैचेस आपको हेड टू हेड के नजर आ रहे हैं, इन सभी मैचों में कौन कौन सा प्लेयर सबसे बेहतर रहा है, जिसने सबसे अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखाया है, उन प्लेयर्स को ढूंढ करके उन्हें हमें टीम में जरूर करने चाहिए। जैसे कि जो एक मैच हुआ था पिछला जो तीन मैच मैंने दिखाया उसमें से एक मैच में 318 रन न्यूजीलैंड ने पहले बल्लेबाजी करके बनाए। डेवन कॉनवे ने 126 रन बनाए, डायरी मिचल ने 100 रन बनाए थे और उसके अलावा रुबेल हुसैन को बांग्लादेश की तरफ से तीन विकेट, सौम्या सरकार को एक विकेट मिला था। रियाद ने छिहत्तर रन बांग्लादेश की तरफ से, लीटन दास ने इक्कीस, जिमी नीसम को पाँच विकेट, मैट हेनरी को चार विकेट मिला था। अब दूसरे वनडे की तरफ चलते हैं जो कि अभी रिसेंटली पंद्रह बीस दिन पहले हुआ था। तीन मैचों की सीरीज थी जिसमें कि पहला मैच बारिश के कारण खराब हुआ। तो दूसरे वनडे मैच में दो सौ चौवन रन न्यूजीलैंड की टीम ने पहले बल्लेबाजी करके बनाए, ऑल आउट हुई और टॉम ब्लंडल ने अड़सठ रन बनाए थे, हेनरी निकोलस ने उनचास रन बनाए थे। मेहदी हसन को तीन विकेट मिला था, खलीद अहमद को तीन विकेट इस मैच में मिले थे। बांग्लादेश की टीम यहाँ पर एक सौ अड़सठ पे ऑल आउट हुई थी और रियाद ने यहाँ पर उनचास रन बनाए थे, तमीम इकबाल ने चौवालीस रन बनाए थे इस ग्राउंड पर। उसके अलावा ईश सोढी को छः विकेट मिला था, काइल जेमिनसन को दो विकेट मिला था। वैसे काइल जेमिनसन स्क्वाड में प्लेइंग इलेवन में होंगे या नहीं होंगे ये कंफर्म नहीं है। अब तीसरे वनडे की तरफ चलते हैं जो आखिरी वनडे था। बांग्लादेश ने पहले बल्लेबाजी करी, एक सौ इकहत्तर रन स्कोर बोर्ड पर लगाए और नजीमुल हुसैन सेंटो ने छिहत्तर, उसके अलावा रियाद ने इक्कीस रन बनाए। अब रियाद आपको हर जगह मिल रहा होगा, मोहम्मदुल्लाह रियाद हर जगह बल्लेबाजी कर रहा है न्यूजीलैंड के अगेंस्ट, तो भाई इसको आप टीम में जरूर कर लेना और मेरे हिसाब से इसको अगर कैप्टन करोगे तो उसमें कोई गलत नहीं होने वाला है। उसके अलावा एडम मिल्ने ने चार विकेट लिए थे और जॉय को दो विकेट मिला था। न्यूजीलैंड 175 बना के मैच को जीत गई। बिल यंग फिर से यहाँ पर अच्छा परफॉर्मेंस किया, सत्तर रन बनाए। हेनरी निकोलस ने भी पचास रन बनाए। ये बंदे दोनों मैचों में चले हैं, लगभग मैचों में बांग्लादेश के खिलाफ ये दोनों बंदे चलते ही हैं और रन्स करते नजर आए। उसके अलावा मोहम्मद शरीफुल इस्लाम ने दो विकेट लिए और नासुम अहमद को एक विकेट मिला था। ये तीनों मैचों से आप प्लेयर्स ढूंढ के निकाल सकते हो। उसके अलावा बात करेंगे दोनों टीमों के ओवरऑल पिछले दस वनडे मैचों का जो परफॉर्मेंस रहा, न्यूजीलैंड ने जो दस मैच खेले उसमें से सात मैच जीते हैं, दो सौ चौवन का एवरेज स्कोर, तीन सौ छियालीस का हाईएस्ट स्कोर और एक सौ सैंतालीस का इसका लोएस्ट स्कोर नजर आता है। जबकि बांग्लादेश ने जो पिछला दस वनडे मैच खेला उसमें से चार मैच में जीत मिली, दो सौ बीस का एवरेज स्कोर, तीन सौ चौंतीस का हाईएस्ट स्कोर और एक सौ अट्ठावन का इसका लोएस्ट स्कोर बांग्लादेश की टीम का पिछले दस मैचों में नजर आता है। जबकि ग्राउंड पर, चेन्नई के ग्राउंड पर दोनों टीम के परफॉर्मेंस देखें तो न्यूजीलैंड ने यहाँ पर तीन मैच खेले जिसमें एक मैचों में जीत मिली है, एक सौ तिरपन एवरेज स्कोर, दो सौ छियासी का हाईएस्ट, बहत्तर का इसका लोएस्ट स्कोर नजर आता है। जबकि बांग्लादेश ने यहाँ पर एक मैच खेले हैं और उसमें एक सौ अट्ठावन रन बनाई थी और वो मैच बांग्लादेश की टीम हार गई थी। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों के स्क्वाड की, तो स्क्वाड में आपको जो प्लेयर्स यहाँ पर नजर आने वाले हैं वो केन विलियमसन ये मैच खेलते नजर आएंगे। अब केन विलियमसन यहाँ पर कैप्टनसी और टॉम लेथम यहाँ पर वाइस कैप्टन होंगे। और वैसे अगर आप बात करेंगे यहाँ पर ऑलराउंडर्स तो Mitchell Santner, Daryl Mitchell, Jimmy Neesham, Rachin Ravindra होने वाले हैं। लेकिन इसमें जो सबसे परफेक्ट होने वाला है चेन्नई के पिच पे वो आपका मिचेल सेंटनर होगा और रचिन रविंद्र होगा। बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस कर सकता है। ईश सोढी को भी इस मैच में मौका मिल सकता है, ईश सोढी भी आपको खेलता हुआ नजर आएगा, तो इस पर भी आपको फोकस करना है। वैसे अगर आपको स्क्वाड दिखाएं यहाँ पर बांग्लादेश की टीम का तो यहाँ पर भी आपको चार ऑलराउंडर नजर आएंगे जिसमें कि यहाँ पर भी आपको स्पिनर्स भरे पड़े मिलेंगे, वो देख सकते हैं आप। फिलहाल के लिए प्लेइंग इलेवन की तरफ चलते हैं। सिंपल सी बात है, वो स्क्वाड आप वीडियो पॉज करके देख भी सकते हैं। बांग्लादेश की जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन इस मैच के लिए होने वाली है, तो जो प्लेयर मैंने रियाद वगैरह के बारे में भी बताया था, अगर वो खेलते हैं तो उनको टीम में भाई जरूर कर लेना। बाकी यहाँ की बात करेंगे तो जो बॉलर पाँच पाँच दस दस ओवर एक्चुअली करने वाले हैं, उसमें आपका तंजीम तस्कीन अहमद हो सकता है, उसके अलावा हुसैन हो सकते हैं, शरीफुल इस्लाम होगा, उसके अलावा साकिल साकिब अल हसन होने वाले हैं। ये सारे प्लेयर्स आपको दस दस ओवर की बॉलिंग करने वाले हैं। बाकी के जो ओवर्स बचेंगे तो वो कोई भी यहाँ पर कर सकता है। देखते हैं कौन कौन सा प्लेयर खेलता है। वैसे ये पॉसिबल प्लेइंग इलेवन है इस पिच पर के लिए, और इसमें से जो प्लेयर हमें टीम में रखने हैं उसमें लीटन दास को एक टीम में करना है, शाकिब अल हसन को टीम में करना है, तौहीद हृदोई को टीम में कर सकते हैं, और नासिम हुसैन सेंटो अगर खेलता नजर आए, उसको अगर प्लेइंग इलेवन में जगह मिलती है तो उसको भी आप चाहो तो टीम में कर सकते हो। बॉलिंग में सिर्फ आपको यहाँ पर अगर करना चाहो तो शरीफुल इस्लाम को आप टीम में कर लेना, वो ज़्यादा बेटर होगा। तस्कीन अहमद भी हो सकता है आपको किसके जगह पर खेलता नजर आए तो पटवारी के जगह पर तस्कीन अहमद हो सकता है खेलता हुआ नजर आएगा। ये चीज़ें ध्यान रखनी है। अब बात करेंगे न्यूजीलैंड की प्लेइंग इलेवन, तो बहुत ज़बरदस्त ये प्लेइंग इलेवन नजर आएगी, जिसमें कि डेवन कॉनवे को आपको टीम में जरूर करना है। एक बार फिर से डेवन कॉनवे को आप कैप्टन कर सकते हो और ये बढ़िया परफेक्ट परफेक्ट होने वाला है, खास करके हेड टू हेड में, चूंकि चेन्नई की पिच पर इसको बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस हो चुका है, आईपीएल खेला है चेन्नई के लिए, तो ये इंपॉर्टेंट होगा। उसके अलावा बात करेंगे हेनरी निकोलस, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। Will young को टीम में मौका मिलता है या नहीं मिलता है ये तो मैच के बाद ही पता। डायरी मिचेल को आपको टीम में करना है, मिचेल सेंटर, रचिन रविंद्र को टीम में करना है। ये बहुत बेहतरीन प्लेयर होने वाले हैं। मैट हेनरी और एडम मिलने में से जो भी खेलेगा उस एक को भी आप टीम में कर सकते हो, बहुत बढ़िया होने वाला है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करेंगे, रचिन रविंद्र को आप फिर से कैप्टन कर सकते हो, क्योंकि रचिन रविंद्र का इस समय बहुत ज़बरदस्त फॉर्म चल रहा है। बल्लेबाजी हो, गेंदबाजी हो, हर चीज़ में बंदा अच्छा परफॉर्मेंस करके दे रहा है, तो रचिन रविंद्र को कैप्टन कर सकते हो, शाकिब अल हसन को वाइस कैप्टन कर सकते हो, दोनों परफेक्ट होने वाले हैं। और उसके अलावा डेवन कॉनवे एक आपके कैप्टन के बढ़िया परफेक्ट चॉइस होने वाले हैं। साथ ही साथ केन विलियमसन को भी आप कैप्टन कर सकते हो। डेवन कॉनवे का रिसेंट फॉर्म बहुत ज़बरदस्त चल रहा है, लिटन दास का भी बढ़िया फॉर्म है, लेकिन लिटन दास वाइस कैप्टन कर सकते हो, पर कैप्टन इसको मत करना, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। डायरी मिचेल एक बेहतरीन प्लेयर होंगे, मार्क चैपमैन को मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा ये सस्पेंस है थोड़ा सा। रियाद को खिलाना जरूर चाहिए, रियाद बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस करके दिया है। हेड टू हेड में मैंने फिर से बताया आपको कि हेड टू हेड बहुत बढ़िया इसका रहा है, अगेंस्ट न्यूजीलैंड बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस करता है। ये खेलेगा तो इसको वाइस कैप्टन तो जरूर कर ही लेना, अगर एक्स्ट्रा टीम आप ग्रैंड लीग की बना के चल रहे हो तो। उसके अलावा ऑलराउंडर के तौर पर मिचेल सेंटर हो, रचिन रविंद्र, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट इस मैच के लिए होने वाले हैं। स्पिनर्स पर भरोसा अच्छे तरीके से आप कर सकते हो और ये अच्छे फॉर्म में है, रन्स भी बना के देंगे और विकेट भी लेके देंगे, जैसे कि साकिब अल हसन हो या फिर मेहदी हसन मिराज हो, ये सब बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस करने वाले इस मैच के प्लेयर हो सकते हैं। ओवरऑल ऑलराउंडर्स पर आपको ज़्यादा भरोसा करना है और इस इस मैच में खास करके बल्लेबाजी पर, गेंदबाजी पर उतना नहीं जितना कि ऑलराउंडर्स प्लेयर पर आप भरोसा कर सकते हो। मैट हेनरी को जरूर टीम में कर लेना, वैसे मैट हेनरी खेल सकता है, ट्रेंट बोल्ट को मत करना, इसको ड्रॉप कर देना फिलहाल के लिए।
और उसके अलावा शरीफुल इस्लाम भी ठीक ठाक नजर आएगा। तो ये सारे प्लेयर्स आपको टीम में रखने हैं जो बढ़िया परफेक्ट टीम आपको बना करके देंगे। वैसे हेड टू हेड की जो हमारी टीम है वो मैं आपको यहाँ प्रोवाइड कर देता हूँ। इस टीम को आप अगर हेड टू हेड के कॉन्टेस्ट में एडिट करके अगर लगाएंगे तो टीम आपकी परफेक्ट होने वाली है और जरूर विन करा करके देगी। बाकी प्लेइंग इलेवन में क्या चेंज होता है, करंट pitch report चेन्नई का क्या रहता है, वो सारी चीज़ें टेलीग्राम चैनल पर अपडेट देंगे। तो बगल में टेलीग्राम चैनल आपको दिख रहा होगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको यूट्यूब चैनल के बैनर पर मिल जाएगा या नाम से भी ढूंढ करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ आप यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को भी लाइक करिए। Thank you.